एक रोज Micky Mouse tuntuni Chidiya के जंगल में जाता है और tuntuni Chidiya को जादू करके दिखाता है। tuntuni Chidiya को Micky Mouse का जादू बहुत पसंद आता है और वो Micky Mouse का जादू देखने फिर से जाती है। Micky Mouse का जादू बहुत मशहूर हो जाता है। tuntuni Chidiya Micky Mouse को जंगल में लाती है और Micky Mouse का जादू सबको दिखाती है। Micky Mouse का जादू सबको बहुत पसंद आता है। tuntuni Chidiya Micky Mouse को बहुत सारे गिफ्ट देती है। tuntuni Chidiya Micky Mouse का शुक्रिया अदा करती है और बहुत सारे गिफ्ट के साथ अल्लाह हाफिज कहती है। tuntuni Chidiya रोज शाम को जंगल में, घने जंगल में एक टहनी पर बैठे शाम गुजारती। फिर शाम को घने जंगल में शाम गुजारने के बाद अपनी दोस्त से मिलने जाती तो क्या देखती कि वो रो रही है। tuntuni Chidiya अपनी दोस्त को चुप करवाती और अपने घर लेकर आती और उससे पूछती कि तुम क्यों रो रही हो। फिर उसकी दोस्त उसको बताती। tuntuni Chidiya की दोस्त रोते हुए अपनी दोस्त को बताती कि मैं जंगल से उड़ते हुए गुजर रही थी तो एक जादूगर ने उसको पकड़कर कैद कर लिया था। tuntuni Chidiya की दोस्त ने बताया कि वो जादूगर तो बहुत ही ख़तरनाक था और हर चीज़ जादू से बनी हुई थी और जादूगर बहुत से जादू करता। tuntuni Chidiya की दोस्त पे बहुत सारे जादू किए जिसकी वजह से उसको हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ा। tuntuni Chidiya की दोस्त हॉस्पिटल पहुंची तो डॉक्टर ने उसको चेक किया। डॉक्टर ने tuntuni Chidiya की दोस्त को देखा और उसको ड्रिप लगाई और उसको बहुत सारी दवाइयाँ दी। tuntuni Chidiya ने अपनी दोस्त को कहा, तुम फिक्र ना करो, हम जादूगर से बदला लेंगे। मैं बहुत ही अच्छी परी को जानती हूँ। tuntuni Chidiya ने नन्ही सी परी को जादूगर का घर सब कुछ दिखाया और फिर दोनों में खूब लड़ाई हुई।
इस तरह tuntuni Chidiya और उसकी दोस्त और परी की जीत हुई और तीनों बहुत खुश थी। और tuntuni Chidiya ने नन्ही सी परी को अलविदा कहते हुए शुक्रिया अदा किया।